हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Comics Times में। और शुरू करते हैं सुपर कमांडर ध्रुव की एक और कॉमिक्स, MAUT KA OLYMPIC। और हमारे चैनल को जितना ज़्यादा हो सके सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। लाइक तो कम से कम करें ही करें। और इसी बीच उसी अज्ञात स्थान पर देवियाँ और सज्जनों, चाइनीज टीम ने पहले पूरे अस्सी अंक प्राप्त किए थे, क्योंकि वे तीन बजे ठसाठस भरी आर्ट गैलरी से दोनों फ्रेम ले आए और उनको फ्रेम निकालते किसी ने नहीं देखा, लेकिन उन उनके दो आदमी ध्रुव द्वारा पकड़े भी गए, इसीलिए पेनल्टी के रूप में दस अंक काट कट गए, बचे सत्तर अंक। अब अगला दौर दौर अफ्रीकी टीम का है। यह ध्रुव कौन है? बगल वाले कमरे में अफ्रीकी टीम जोरदार विरोध कर रही थी। यह नाइंसाफ़ी है, इसको विस्फोटक पदार्थ इस्तेमाल करने की अनुमति दी जाए, उससे तो काम बिल्कुल आसान हो जाएगा, फिर अस्सी अंक किस बात के। तुम मेरे लीडर लीडर हो कुंठा, तु, तुम्हारी तुम ही बताओ कि यह कैसे संभव है। शांत शांत शांत, इस दुनिया में कुछ भी असंभव नहीं है, परंतु सिर्फ दिमाग वालों के लिए। पहले मेरे सामने इस इलाके का पूरा नक्शा लाओ और फिर मैं तुमको अपना प्लान बताता हूँ। शीघ्र ही। तो यह है वह पुराना किला जिसकी पाँच फुट मोटी दीवार हमको कल शाम तक तोड़नी है, पर इसके बगल में यह दो लाइनें किस चीज़ की है? यह रेल की पटरी है। बस बन गया काम। लेकिन इस पटरी का अब इस्तेमाल नहीं किया जाता, क्योंकि जो गाड़ियां पहले इस पटरी से आती थी अब उनके लिए नई पटरी बना दी गई है और नई पटरी यहाँ यहाँ है, यह है एक किलो किले से एक किलोमीटर दूर। हा हा हा, अगर यह नई नवेली पटरी टूट फूट जाए या बंद हो जाए तो फिर रेलगाड़ी कहाँ से जाएगी? उस उस पुरानी पटरी से। वाह, मान गए उस्ताद। अगले दिन। यह नई पटरी और वह रहा किला, यहाँ से पूरे एक किलोमीटर दूर। यह स्थान हमारे काम के लिए सर्वोत्तम है। डायनामाइट लगाओ नजुम्बी, ज़्यादा वक्त नहीं बचा है, सिर्फ पंद्रह मिनट लगे। नजुम्बी वादे का पक्का था। हो गया, अब तुम डेटोनेटर का लीवर दबा सकते हो कुंठा। ही ही ही, बड़ी खुशी से।
लीवर का हत्था तेज़ी से नीचे दबा और एक के बाद एक तीन धमाके हुए। लगभग आधा किलोमीटर तक पूरी पटरी बड़े बड़े पत्थर के नीचे दबकर टीन के पत्ते की तरह चपटी हो गई। ही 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 ही, मुझको धमाके की आवाज़ बहुत पसंद है। आओ नजूमी, कम से कम स्टेशन मास्टर को फ़ोन से इस दुर्घटना की सूचना दे देते हैं। इस खबर को सेंट्रल स्टेशन तक पहुँचने में ज़्यादा वक्त नहीं लगा। Hello division officer, station master here. यहाँ से दिल्ली के बीच की पटरी दुर्घटनाग्रस्त हो गई है। शीघ्र आदेश दें सर कि क्या किया जाए, कैसे? खैर मैं यह मैं सहायता दल तुरंत भिजवा रहा हूँ। तब तक आप ट्रेनों को पुरानी पटरी से भेजने की व्यवस्था करें। लाइन कल तक ठीक हो जाएगी। अपना पास पासा सही पड़ा कुंठा। कुंठा का पासा कभी भी गलत नहीं पड़ता। अब आओ स्टेशन चलें। और उसी शाम इकतालीस town Sagar express central station से बाहर निकली। तब तक सब सामान्य था। लेकिन जैसे ही ट्रेन पुरानी पटरी पर पहुँची, इंजन के अंदर का दृश्य बदल गया। कुंठा हियर, तुम तैयार हो? तबड़ा ओवर। इस लीडर में इस लीडर में आपके आदेश का इंतज़ार कर रहा हूँ। दूसरी तरफ़ ध्रुव ने पूरे शहर पर नज़र रखने का नया इंतज़ाम किया था। वाह, यहाँ पर ना तो कोई लाल बत्ती है और ना ही ट्रैफ़िक की भीड़ भाड़। यह क्या है? ओह, इस पुरानी पटरी पर यह पहली ट्रेन दिल्ली के लिए जा रही है, इकतालीस टाउन सागर एक्सप्रेस। इस इसमें इंजन भी नहीं इंजन भी नई तरह का लगा है जिसे आगे और पीछे दोनों की तरफ़ से चलाया जा सकता है और अरे अरे, यह दो लोग तो पटरी की फिश प्लेट हटा रहे हैं और ट्रेन यहाँ दस मीटर दस मिनट में पहुँचने वाली है। इनको पकड़ने का वक्त नहीं, पहले ट्रेन के निर्दोष यात्रियों की जान बचानी ज़्यादा ज़रूरी है। अगले ही पल हेलीकॉप्टर तेज़ी से वापस घूमा और ट्रेन की तरफ़ बढ़ चला। यह रही ट्रेन। यह अरे यह क्या, यह तो ड्राइवर है और ट्रेन चलती चली जा रही है, यानी कुछ गड़बड़ है। लगता है कि नीचे जाकर देखना पड़ेगा। अगले ही पल हेलीकॉप्टर से एक रस्सी नीचे गिरी और रस्सी में बंधा हुआ इंजन की छत में फंसा।
रस्सी से बंधा हुक इंजन की छत में फंसा। हेलीकॉप्टर तो पार्क हो गया, अब देखूं कि इंजन में क्या गड़बड़ी है। इंजन के अंदर। अपने हेलीकॉप्टर को सिग्नल दे दो नजुम्बी। अब इंजन की छत पर चढ़ने का वक्त आ गया है। लेकिन ट्रेन की छत पर कोई और उनका इंतजार कर रहा था। कहीं जा रहे हो क्या? और इससे पहले कि दोनों अफ्रीकी संभल पाते, तड़ाक तड़ाक। दोनों ने बड़ी मुश्किल से अपने आप को बचाने नीचे गिरने से बचाया। कुंठा, हमारा हेलीकॉप्टर आ गया। ध्रुव का ध्यान क्षण भर के लिए बटा और इस इस बार नीचे गिरने की बारी ध्रुव की थी। कुंटा तेजी से आगे लपका, यह गया इसका हेलीकॉप्टर। ध्रुव में ध्रुव में हवा में लटकता हुआ असहाय ध्रुव चुपचाप देखता रहा और इसका हेलीकॉप्टर चट्टान से टकराकर नष्ट हो गया। और यह दोनों तो भाग रहे हैं, मैं इनको रोक तो नहीं सकता पर कम से कम एक प्रोजेक्ट प्रेजेंट तो दे ही सकता हूँ। ध्रुव का हाथ घूमा और कुंठा की पीठ में एक कीड़ानुमा माइक्रो ट्रांसमीटर आकर चिपक गया। देखते ही देखते अफ्रीकियों के साथ हेलीकॉप्टर अंधेरे में गुम हो गया। ओह, इनके चक्कर में मैं तो इस बिना ड्राइवर के ट्रेन को लगभग भूल ही गया था। ब्रेक काम नहीं कर रहा, यानी इंजन नहीं रुक सकता। इग्निशन स्विच भी जाम हो गया है। इस इंजन के बारे में मुझे वैसे भी ज़्यादा जानकारी नहीं है, बहुत वक्त भी बहुत कम है। अब सिर्फ एक ही रास्ता बचा है कि इंजन को बाकी डब्बों से अलग कर दिया जाए। ध्रुव ने शक्तिशाली हाथों का एक झटका लगाया और इंजन डिब्बे से अलग हो गया। डिब्बे की गति धीरे धीरे कम होने लगी और इंजन की गति तेज। वहां से थोड़ी ही दूर पटरियों में लोहे का तार कसकर बांधा है ना? हाँ, बुलडोजर स्टार्ट करो, ट्रेन आ रही है। बुलडोजर का शक्तिशाली इंजन स्टार्ट हुआ और पट, पटरियों का रुख किले की दीवार की तरफ मुड़ गया। जाओ जाओ तबारा, भागो, इंजन आ रहा है। सौ सौ की गति से भागता हुआ रेल इंजन तेजी से मुड़ी पटरियों की ओर बढ़ा और किले की पाँच फुट मोटी दीवार एक कर्णभेदी धमाके के साथ ढह गई।
फिर बाद में। अफ्रीकी टीम ने आज एक बहुत मुश्किल काम पूरा कर करके अपने लिए पूरे अस्सी अस्सी अंक अर्जित किए हैं और साथ में दस अंक का बोनस भी। अफ्रीकी टीम को हमारी बधाई। और पर्ल हार्बर पर क्या रिपोर्ट है करीम? अभी अभी दो अफ्रीकी जहाज़ में गए हैं, एक गंजा और एक चमड़े चमड़े की जैकेट वाला। उससे दस मिनट पहले एक हेलीकॉप्टर भी इस जहाज़ पर उतरा था। वे मारा। सिग्नल भी यही बता रहा है कि वे अफ्रीकी इसी जहाज़ में हैं। सिग्नल? कैसा सिग्नल? अभी चार चार अफ्रीकियों ने सागर एक्सप्रेस को दुर्घटनाग्रस्त करने की कोशिश की। उनको तो मैं नहीं रोक पाया, पर यात्रियों को मैंने बचा लिया। भागते भागते भी मैंने उनमें से एक अफ्रीकी की पीठ पे एक माइक्रो ट्रांसमीटर चिपका दिए। यह उसी के सिग्नल हैं। पर पर यह क्या? Pick pick pick. अब यह सिग्नल बता रहे हैं कि वे अफ्रीकी जहाज़ से दूर जा रहे हैं, पर कैसे? जहाज़ के आसपास आसपास से ना तो कोई नौका दूर जा रहा है और ना ही कोई तैर तैर रहा है। देखो करीम, जहाज़ एकाएक पानी की सतह से कई फुट ऊपर उठ गया और वे रहे एक पेरिस्कोप। यानी पनडुब्बी? हाँ, पनडुब्बी जहाज़ के तल में लगी होगी। वे अफ्रीकी जहाज़ के रास्ते पनडुब्बी में घुसे होंगे और जब पनडुब्बी उन, उनको लेकर जहाज़ से दूर जा रही है। एग्जैक्टली। और पनडुब्बी का वज़न हट हटते ही जहाज़ सतह के कई फुट ऊपर उठाया। बिल्कुल सही करीम, यही कारण था कि पुलिस को जहाज़ की तलाशी में कोई अपराधी हाथ नहीं लगा। मतलब साफ़ है कि इनका अड्डा कहीं और है और यह पनडुब्बी उन अफ्रीकियों को उसी अड्डे की तरफ़ ले जा रही है। करीम, तुम तुरंत पीटर को फ़ोन करो और कहो कि वह गोताखोरी के दो स्पेशल मास्क ले ले आए यहाँ, लेकर यहाँ पहुँच जाए और साथ में कुछ प्लास्टिक बम भी लेने, लेता आए और उसके बाद तुम पुलिस लेकर पूरा इलाका घेर लेना, समझे? अगर पुलिस मेरी बात पर पर ही यकीन ना करे तो तो तुम पापा से संपर्क करना, यानी आईजी सर से समझ गया। और जल्दी ही दो परछाइयों, परछाइयाँ पानी के अंदर अपने गंतव्य की ओर बढ़ रही थी। सावधान पीटर, अब पनडुब्बी हमसे ज़्यादा दूर नहीं है। अगर मेरा ख्याल सही है तो यहाँ पर अपराधियों का जमाघाट लगा होगा। तुम प्लास्टिक बम लाए हो ना? हाँ, यह रही मेरी बेल्ट में लगा, लगा लगे हैं। देखो, उधर कुछ नज़र आ रहा है। मैं आगे बढ़ता हूँ, तुम चट्टानों की ओर लेते हुए मेरे पीछे आओ।
ध्रुव सावधानी से आगे बढ़ा। यह तो पनडुब्बी ही है और यह किसी गुफा के प्रवेश द्वार के बगल में खड़ी है। यानी यह गुफा ही सारे झगड़े की। तभी ध्रुव को खतरे का आभास हुआ। तो मेरा शक सही निकला। पहरेदार ने इस इसकी पुष्टि कर दी है कि यही गुफा मेरी मंजिल है। पहरेदार ने संभलने से पहले ही ध्रुव ने उसका हाथ पकड़कर अपनी तरफ़ खींचा और जबड़े से एक घुसा दुगनी ज़ोर से टकराया और पहरेदार होश खो बैठा। वाह, तुमने तो मेरे आने से पहले ही इसका काम तमाम कर दिया। सुनो पीटर, तुम इस गुफा के प्रवेश द्वार को ढेर ढेर कर कर दो, इस बम लगा दो। और मेरा सिग्नल मिलते ही धड़ाम धड़ाम। समझ गया। बेस्ट ऑफ़ लक ध्रुव। धन्यवाद पीटर। पता नहीं इसके अंदर क्या होगा। ध्रुव ने सावधानी से एयरलॉक खोला और वह आश्चर्यचकित रह गया। कमाल है, इन लोगों ने तो अंदर पूरी को, कोठी बना रखी है और यह से शायद यह प्रतियोगिता आयोजित की जा रही है। उधर कॉरिडोर के अंत से कुछ आवाज़ें आ रही है, शायद वहीं से मेरे सवालों का जवाब मिल सके। दरवाजे के पीछे एक और आश्चर्य ध्रुव का इंतज़ार कर रहा था। प्यारे दोस्तों, आज की मीटिंग की शुरुआत होती शुरू शुरुआत। वाह वाह, लगा है, लगता है पूरा संयुक्त अपराध संघ यहाँ पर एकत्रित है। लेकिन यहीं पर ध्रुव ने एक ज़बरदस्त असावधानी हो गई। हिलना मत, वरना पल भर में चलते फिरते बदन से लाश में बदल दूँगा। कौन कौन हो तुम? जासूसी करने आए हो? अंदर चलो। सुपर जज के सामने। कौन है यह बदतमीज जो पहरे के पहर, पर्दे के पीछे से बोलकर मीटिंग में खल खलल डाल रहा है? सुपर जज को जवाब मिलने में देर नहीं लगी। यह रहा बदतमीज। यह क्या नशा करके आए हो क्या? इसको इसको मत डांटिए। सारी सारी गलती मेरी है, मैंने ही इसको अंदर फेंका है। दरअसल यह मुझको पिस्तौल दिखा रहा था। सुपर जज, कौन हो तुम? इस प्रश्न का उत्तर कई लोगों को पता था। अरे यही तो है वो लड़का सुपर कमांडर ध्रुव। यह यहाँ तक कैसे आ गया है? इस इसने हमें बहुत परेशान किया है सुपर जज।
इसीलिए इसको हमारे हाथों सौंप दीजिए। नहीं नहीं, इसे तो मैं हमें हमें अपना ही हिसाब चुकाना है। इसने मुझे लात मारी थी, उसकी गर्दन तो सिर्फ कुंटा ही मरोड़ेगा। खामोश, पहले हम अपने बिना बुलाए मेहमान से कुशल क्षमा तो पूछ लें। तो तुम हो बेटा सुपर कमांडर ध्रुव, तुमने ही अब तक हमारे हर काम में टांग अड़ाई है। टांग तो तुमने हमारे देश के कामों में दखल देकर अड़ाई है। मैं यहाँ यहाँ पर तुम लोगों को सिर्फ यह बताने आया हूँ कि यहाँ सारा इलाका पुलिस ने घेर रखा है। तुम लोगों की भलाई इसी में है कि अपने आप को चुपचाप कानून के हवाले कर दो। किसी भी प्रतिरोध का परिणाम सिर्फ खून खराबा होगा। वाह वाह, यह तो बिल्कुल जेम्स बॉन्ड की तरह बोलता है। मौत के सामने खड़ा होकर भी उपदेश झाड़ रहा है। इस लड़के से मैं बहुत प्रभावित हुआ हूँ। अब आप सभी इस लड़के को अपने अपने हवाले करने की मांग कर रहे थे ना? परंतु उसको इस टीम के हवाले किया जाएगा जो हमारी प्रतियोगिता प्रतियोगिता में सबसे ज़्यादा अंक प्राप्त करेगा। दूसरे शब्दों में सुपर कमांडर ध्रुव हमारी प्रतियोगिता का प्रथम पुरस्कार होगा। वाह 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 निर्णायक दिया है, वाह क्या निर्णय दिया है। तुम सब वास्तव में पागल हो क्या? मैं तुम लोगों को फिर बता रहा हूँ कि पुलिस ने तुमको चारों ओर से घेर रखा है। कोई चिंता की बात नहीं है। जब तक पुलिस यहाँ नीचे तक आएगी हम पनडुब्बी में बैठकर रफूचक्कर हो जाएँगे। पकड़ लो इसे और यहाँ से चलने की तैयारी करो। इनको समझाना व्यर्थ है। ध्रुव का हाथ अपनी बेल्ट पर गया। और यह तो ध्रुव का सिग्नल है। Pick pick pick. Peter की उंगली रिमोट कंट्रोल की बटन पर दबी और दो धमाके हुए। यह क्या? भागो। ओफ, हमारे पास सिर्फ ऑक्सीजन मास्क पहनने का वक्त है। जल्दी करो, पानी तो बहुत तेजी से अंदर आ रहा है। ध्रुव इस अफरा तफरी का लाभ उठाते हुए गायब हो चुका था। अरे वो वो लड़का किधर गया? कमबख्त हमारे सारे प्लान पर पानी फेर गया। और बाहर। शाबाश पीटर। धन्यवाद ध्रुव। आओ अब चट्टान के पीछे आराम से बैठकर तमाशा देखते हैं। अभी नहीं, अभी यह पनडुब्बी बची है, वे इसमें बैठकर भाग सकते हैं, लेकिन मैंने एक बम इसमें भी फिट कर दिया है और शीघ्र ही। आओ जल्दी पनडुब्बी की ओर।
लेकिन इससे पहले कि वे पनडुब्बी तक पहुंच पाते, बड़ा सतह पर करीम आईजी राजन और स्पेशल पुलिस पुलिस फोर्स के साथ किनारे पर पहुंच चुका था। यह धमाका कैसा है? और लगभग तुरंत ही समुद्र की सतह पर सिर ही सिर नजर आने लगे। भागने के सभी रास्ते बंद देखकर अपराधियों ने आत्मसमर्पण करना ही उचित समझा। कुछ घंटों की कड़ी तलाश के बाद सारे अपराधी पुलिस के गिरफ्त में थे। और फिर I am sorry ध्रुव, मुझे तुम्हारी बातों को और ज़्यादा गंभीरता से लेना चाहिए था। इतने सारे अपराधी हमारे हाथ पहले कभी भी नहीं लगे। इनमें से कई अपराधी की तो इंटरपोल तक की तलाश थी। इसमें आपका कसूर नहीं है अंकल। अगर कोई मुझसे आकर यह सब बात बताता तो मुझे भी उस पर जल्दी विश्वास नहीं होता। लगभग उसी वक्त भारत की धरती से हजारों किलोमीटर दूर। हमारा प्लान फेल हो गया महामहिम। फेल हो गया? हमारा प्लान फेल हो गया? कैसे फेल हुआ? एक लड़के के कारण महामहिम। लड़के के कारण? कौन है वो लड़का? उसका नाम ध्रुव है महामहिम। हम्म, कल सुबह तक उसके बारे में पूरी जानकारी मेरी टेबल पर होनी चाहिए। ग्रेट मास्टर रोबो उसे खुद अपने हाथों से सजा देगा। तो दोस्तों, यह वे शख्स था जिसे जिसने इस अनोखे अपराध अपराध ओलंपिक का प्लान बनाया था। क्या बनाया था और फिर इसने क्या किया, यह सब मैं अपने आने वाले किसी अंक में बताऊंगा। फिलहाल तो इंतज़ार करें मेरे अगले अंक का। फिर मिलते हैं प्यारे दोस्तों। समाप्त। चलिए दोस्तों, हम भी फिर मिलते हैं, लेकिन इससे पहले हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और लाइक भी करें। हमारे चैनल पर लाइक और सब्सक्राइबर बहुत कम है, तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें। चलिए मिलते हैं Comics Times के अगली अगले अंक में। धन्यवाद।